Guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो session में हम 1 से 10 जून तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs का सुपर फास्ट रिवीजन करने वाले हैं। इस सीरीज़ का ये पार्ट टू है, ऑलरेडी पार्ट वन अपलोड किया जा चुका है, उसे आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा पीडीएफ कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे, स्टेट, पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारे पीडीएफ कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। और अब तो आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ये फ्री ऐप, फ्री क्विज भी हम अवेलेबल करा रहे हैं, इन्हें आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। और यदि आप हमारा वन ईयर मेंबरशिप प्लान लेते हैं, इसमें आपको कैटेगरी वाइज क्विज प्रोवाइड कराते हैं। तो एक बार अगर आपने हमारे Current Affairs पढ़ लिया, उसके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट कर लिया, तो यकीन मानिए आपका Current Affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम्स में। फिलहाल टेन परसेंट ऑफ आपको हमारे इस कोर्स में मिल जाएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में दिया गया है, उस पर क्लिक करना है और हमारी ऐप को इंस्टॉल करना है। वहाँ आपको जनरल अवेयरनेस कोर्स मिलेगा, उसे जब आप बाय करेंगे तो टेन परसेंट ऑफ आपको मिलेगा। कूपन कोड लगाना है समर, लिमिटेड टाइम ऑफर है। बाकी गूगल प्ले स्टोर पर आप हाँ, जो हमारी ऐप है उसके रिव्यू पढ़ सकते हैं। आ, कुछ एस्पिरेंट्स ऐसे हैं इनका सिलेक्शन हो चुका है, उनके द्वारा भी रिव्यू लिखे गए हैं, और कुछ एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जो भी तैयारी कर रहे हैं। तो इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा किस तरह की कंटेंट हम प्रोवाइड करा रहे हैं आप लोगों को। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो session की। Which High Court has introduced menstrual leave policy for its women employees? So Sikkim High Court ने अपनी महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म अवकाश नीति शुरू की है। What is the newly formed governing body that the Boxing Federation of India has joined? भारतीय मुक्केबाजी महासंघ वर्ल्ड बॉक्सिंग में शामिल हो गया है। What is the new GDP growth forecast for India by Goldman Sachs for the calendar year 2024? Calendar वर्ष 2024 के लिए गोल्डमैन सैक्स द्वारा भारत के लिए नया जीडीपी विकास पूर्वानुमान है 6.7%। Who has been appointed as chairman of Staff Selection Commission? कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष के रूप में राकेश रंजन को नियुक्त किया गया। Where did the WSIS plus 20 World Summit on the Information Society Forum High Level Event 2024 held? WSIS plus 20 Forum उच्च स्तरीय कार्यक्रम 2024 जिनेवा में आयोजित हुआ। The National Level Coordination Committee for the world's largest grain storage plant plan held its maiden meeting in which city? विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना के लिए राष्ट्रीय स्तरीय समन्वय समिति की पहली बैठक नई दिल्ली में हुई। What is the name of the digital library program और digital library platform created by Department of School Education and National Book Trust? School शिक्षा विभाग और नेशनल बुक ट्रस्ट द्वारा बनाए गए डिजिटल लाइब्रेरी प्लेटफॉर्म का नाम है राष्ट्रीय ई पुस्तकालय।
In which category has Reliance Industries Limited been placed on the Time 100 list? Reliance Industries Limited को टाइम 100 सूची में टाइटन्स श्रेणी में रखा गया है। Which state has included artificial intelligence learning in school text book? So Kerala राज्य ने स्कूली पाठ्य पुस्तकों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिक्षण को शामिल किया। Which company will become the largest customer and first reseller of OpenAI's enterprise product? So PwC OpenAI के एंटरप्राइज उत्पाद की सबसे बड़ी ग्राहक और पहली पुनर्विक्रेता बनेगी। Which Bengaluru based fintech firm has launched secure loans in partnership with NBFCs? Bengaluru स्थित फोनपे ने एनबीएफसी के साथ साझेदारी में सिक्योर्ड ऋण लॉन्च किया। Which party emerged as the single largest party in the 2024 Lok Sabha elections? 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। What is the theme for World Food Safety Day 2024? विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2024 का विषय है food safety prepare for the unexpected. Which country has recently banned the entry of Israeli passport holders? हाल ही में मालदीव्स ने इजरायली पासपोर्ट धारकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। Which country will allow non citizens to join its armed forces in order to meet recruitment age targets? So Australia गैर नागरिकों को अपने सशस्त्र बलों में शामिल होने की अनुमति देगा। Which country has recently officially launched its space agency? हाल ही में साउथ कोरिया ने आधिकारिक तौर पर अपनी अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च की है। Which bank has forged a bancassurance tie up with ICICI Lombard General Insurance Company Limited? So Capital Small Finance Bank ने ICICI Lombard General Insurance Company Limited के साथ एक बैंक इंश्योरेंस समझौता किया है। What percentage of stake will Punjab National Bank sell in Canara HSBC Life Insurance Company? Punjab National Bank Canara HSBC Life Insurance Company में 10% हिस्सेदारी बेचेगा। Why did the RBI cancel the auction of the 10 year green bonds? RBI ने 10 वर्षीय ग्रीन बॉन्ड की नीलामी क्यों रद्द की? Right answer option D, traders refuse to pay greenium. Which award was given to C dot by the UN in 2024? 2024 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा सी डॉट को WSIS champion award दिया गया। What is the estimated horticulture production in India for 2023-24 according to the second advance estimates? दूसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार 2023-24 के लिए भारत में बागवानी उत्पादन तीन सौ बावन दशमलव दो तीन मिलियन टन होना अनुमानित है। What is the total food grain production estimated for the year 2023-24 according to the third advance estimates? तीसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार वर्ष 2023-24 के लिए कुल खाद्यान्न उत्पादन बत्तीस सौ अठासी दशमलव पाँच दो लाख मैट्रिक टन होना अनुमानित है। How many bank signed MOUs with the Defence Account Department to onboard them as Sparsh service centres? So चार बैंकों ने स्पर्श सेवा केंद्र के रूप में शामिल होने के लिए रक्षा लेखा विभाग के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया।
Which organization collaborated with Ministry of Electronics and Information Technology to host the National Stakeholder Workshop on Safe, Trusted and Ethical AI? सुरक्षित, विश्वसनीय और नैतिक एआई पर राष्ट्रीय हित धारक कार्यशाला की मेजबानी के लिए यूनेस्को ने इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी के साथ सहयोग किया। What is the name of the National Telemental Health Helpline operated by Ministry of Health and Family Welfare? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा संचालित राष्ट्रीय टेलीमेंटल स्वास्थ्य हेल्पलाइन का नाम है Tele MANAS. What is the name of the ant species recently discovered in Arunachal Pradesh Siang Valley? हाल ही में अरुणाचल प्रदेश की सियांग घाटी में खोजी गई चींटी प्रजाति का नाम है Paraparauchenina nila. Who was awarded the Dilip Bose Award for Lifetime Achievement by All India Tennis Association? Akhil Bharatiya tennis संघ द्वारा आजीवन उपलब्धि के लिए दिलीप बोस पुरस्कार से नर सिंह को सम्मानित किया गया। Which rocket successfully launched the Earth Care spacecraft? तो फाल्कन 9 रॉकेट ने अर्थ केयर अंतरिक्ष यान का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया। What is the theme of World Ocean Day 2024? विश्व महासागर दिवस 2024 का विषय है Awaken New Depths. Which app was launched alongside the indigenous air quality monitoring system? स्वदेशी वायु गुणवत्ता निगरानी प्रणाली के साथ एयर प्रवाह ऐप को लॉन्च किया गया। Where were where was the Indo Pacific Economic Framework for Prosperity ministerial meeting held? Indo Pacific Economic Framework for Prosperity मंत्री स्तरीय बैठक आयोजित हुई सिंगापुर में। Which two navies participated in the sixth edition of the Staff Talks? Staff वार्ता के छठे छठे संस्करण में इंडियन नेवी और रॉयल नेवी ऑफ ओमान ने भाग लिया। How much monetary penalty was imposed on the Ron Taluka Primary Teachers Cooperative Bank Limited by the RBI? RBI द्वारा the Ron Taluka Primary Teachers Cooperative Bank Limited पर पिचहत्तर हजार रुपये का मौद्रिक जुर्माना लगाया गया। Which mobile app was launched by SEBI with the aim of simplifying complex financial concepts? जटिल वित्तीय अवधारणाओं को सरल बनाने के उद्देश्य से सेबी द्वारा सारथी 2.0 ऐप लॉन्च किया गया। Which state government will launch a 10,000 crore rupees project funded by World Bank to tackle air pollution? So Haryana राज्य सरकार वायु प्रदूषण से निपटने के लिए विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित दस हजार करोड़ रुपए की परियोजना शुरू करेगी। Which country's parliament recently approved the recognition of an independent Palestinian state? हाल ही में स्लोवेनिया देश की संसद ने एक स्वतंत्र फिलिस्तीनी राष्ट्र की मान्यता को मंजूरी दी है। What is the new numbering series introduced by the Department of Telecommunications for making service transactional calls? दूरसंचार विभाग द्वारा सेवा लेन देन कॉल करने के लिए शुरू की गई नई नंबरिंग श्रृंखला है 160। State Bank of India became the seventh Indian listed company to surpass rupees eight lakh crore market capitalization. भारतीय स्टेट बैंक आठ लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली सातवीं भारतीय सूचीबद्ध कंपनी बन गई। What is the name of the application launched by Jio Financial Services? Jio Financial Services द्वारा लॉन्च किए गए एप्लीकेशन का नाम है Jio Finance.
Against which team did Indian cricketer Kedar Jadhav play his ODI debut match? भारतीय क्रिकेटर केदार जाधव ने अपना वनडे डेब्यू मैच श्रीलंका के खिलाफ खेला था। हाल ही में उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। Pakistan launched a multi mission communication satellite named PakSat M M one in collaboration with which country? Pakistan ने चाइना के सहयोग से पाकसैट एम एम वन बहु मिशन संचार उपग्रह लॉन्च किया। When will India host the International Air Transport Association annual general meeting? Bharat International Air Transport Association की वार्षिक आम बैठक की मेजबानी 2025 में करेगा। Which Finnish company has signed an agreement with Gati Shakti Vishwavidyalaya for joint research in 5G 6G communications? So Nokia ने 5G 6G संचार में संयुक्त अनुसंधान के लिए गति शक्ति विश्वविद्यालय के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। Which bank has entered a strategic bancassurance partnership with Bajaj Allianz General Insurance? So Axis Bank ने बजाज आलियांज जनरल इंश्योरेंस के साथ रणनीतिक बैंक इंश्योरेंस साझेदारी में प्रवेश किया। Who has been appointed as the acting chairperson of the National Human Rights Commission? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में विजय भारती सयानी को नियुक्त किया गया। Who has been named as the chairperson of Deendayal Port Authority? Deendayal बंदरगाह प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में सुशील कुमार सिंह को नामित किया गया। Which company has overtaken Apple to become the world's second most valuable company? So Nvidia Apple को पछाड़कर दुनिया की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। Which company has partnered with the Oriental Insurance to introduce the Sarathi Suraksha policy? Sarathi Suraksha policy launch करने के लिए अशोक लीलैंड ने द ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के साथ साझेदारी की है। Who recently became the Indian Navy's first woman helicopter pilot? हाल ही में भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट अनामिका राजीव बनी। Who won men singles title at 2024 Malaysia Masters? 2024 Malaysia Masters में पुरुष एकल का खिताब जीता विक्टर एक्सेलसेन ने। Who is the highest paid CEO of Indian descent according to the 2023 list released by the Wall Street Journal? Wall Street Journal द्वारा जारी 2023 सूची के अनुसार भारतीय मूल के सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ हैं Nikesh Arora. Who topped the Hurun India Art list of the most successful Indian artist alive for the sixth consecutive year? सबसे सफल भारतीय कलाकारों की हुरुन इंडिया आर्ट सूची में लगातार छठे वर्ष पर अनीश कपूर शीर्ष पर रहे। Which country recently named Allamaye Halina as its new prime minister? हाल ही में चैड देश ने अलामाए हलीना को अपना नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। Who has been appointed chairman of the board of directors of ICICI Prudential? ICICI Prudential के निदेशक मंडल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया संदीप बत्रा को। Who is heading the interministerial committee set up by the Ministry of Home Affairs to tackle cyber crimes? Cyber अपराधों से निपटने के लिए गृह मंत्रालय द्वारा गठित अंतर मंत्रालय समिति का नेतृत्व वी एस के कनुमुदी कर रहे हैं, कौमुदी कर रहे हैं।
Who is the chairperson of the ad hoc administrative committee appointed by the Delhi High Court to oversee the operations of the Equestrian Federation of India? Equestrian Federation of India के संचालन की देखरेख के लिए दिल्ली उच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त तदर्थ प्रशासनिक समिति का अध्यक्ष हैं Najmi Waziri. Which new plant species has been discovered in the Edamalayar forest range of Kerala? Kerala के एडमलायार वन क्षेत्र में एम्ब्लिका चक्रवर्ती पौधे की प्रजाति की खोज की गई। Where will the control center of India's first research test bed to study Nor'westers be located? Nor'westers के अध्ययन के लिए भारत के पहले अनुसंधान परीक्षण स्थल का नियंत्रण केंद्र होगा चंदबली, उड़ीसा में। What is the new tick size announced by NSE for stocks valued up to rupees 250 per share? NSE द्वारा दो सौ पचास रुपये प्रति शेयर तक मूल्य वाले शेयरों के लिए घोषित नया टिक साइज है 0.01 rupees. What is the name of the mission under which the first batch of operational spy satellites were launched by SpaceX? So उस, उस स्पेस मिशन का नाम है N R O L one four six, जिसके तहत स्पेसएक्स द्वारा परिचालन जासूसी उपग्रहों का पहला बैच लॉन्च किया गया। What is the expected bank credit growth in fiscal 25 according to CRISIL ratings? CRISIL rating के अनुसार फिस्कल 25 में अपेक्षित बैंक ऋण वृद्धि 14% है। What is the base date of newly launched Nifty EV and New Age Automotive Index? नए लॉन्च किए गए निफ्टी ईवी और न्यू एज ऑटोमोटिव इंडेक्स की आधार तिथि है 2 अप्रैल 2018। What percentage of stake does Coal India hold in its new subsidiary Bharat Coal Gasification and Chemicals Limited? Coal India की अपनी नई सहायक company Bharat Coal Gasification and Chemicals Limited में इक्यावन प्रतिशत की हिस्सेदारी है। Which state recorded the highest unemployment rate among the 15 to 29 age group for the January to March quarter of 2024? 2024 की जनवरी से मार्च तिमाही के लिए केरल राज्य में पंद्रह से उनतीस आयु वर्ग के बीच सबसे अधिक बेरोजगारी दर दर्ज की गई। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्वेश्चन आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ फेलो एस्पिरेंट साथ शेयर जरूर करें। आज का ये session आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.